अगर आप एक private sector में जोब करते हैं तो आपके employer या आपकी company के दवारा आपको एक UN number जरूर रलोट किया होगा जिसके तहत आप पूरे देश में कहीं भी काम करते हैं तो आपका जो PF number है वो तो change होता रहते हैं परंतु UN number एक ही रहता है जिसमें हर महीने आपकी salary से कुछ percent साथ की company के दवारा कट कर उसमें जमा होता रहता है जिसको लेकर बहुत से करमचारी को यह डाउट होता है कि उनकी salary में से जो रूपया कट रहा है यह मैक्सिमम 18 रूपया कट रहा है इसके साथ ही जो रूपया उनके account से कट रहा है वह उनके employer के दवारा double नहीं करके जमा क करा रहा है तो आज की है वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आप समझ पाएंगे और आपके सारे डाउट के लिए हो जाएंगे कि आपकी basic salary कितनी है और कितना परसेंट आपका employer आपके पीएफ अकाउंट में जमा करा रहा है और कितना परसेंट आपके पैंसन अकाउंट सबसकार मेरा नाम है सुब्राम सिरोवा आप देख रहे हैं सुबहम टेक्निकल सबसे पहले लेटेस्ट टेक्निलोजी वीडियो पाने के लिए अब भी हमारे चैनल सुबहम टेक्निकल को सबस्राइब कीजिए और साइड में जो बैल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए आपकी सेलरी में से कितना रुपया कटता है 12 परसेंट कटता है या मैक्सिमम 18 रुपया कटता है इसको देखने के लिए दोस्तों मैं आपको एक लाइव एक्जामपल दिखाने वाला हूँ इसको देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि कितना रुपया हमारा कटता है और आप अपनी basic salary का या आप अपनी passbook का कैसे check कर सकते हैं कि हमारा कितना रुपया कट रहा है इसको देखने के लिए simply आपने जो passbook की site है इसको open करना होगा इस site का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा वहां से आपने यहां यूएन नमबर फिल करना है पासवर्ड फिल करना है और यह capture code दिखाई दे रहा है यह capture code फिल कर लेना है इसके बाद में login पर click करेंगे तो कुछ इस प्रकार का interface site का आएगा यहां पर आपसे member id select करने के लिए कहा जाएगा तो जितनी आपकी member id है एक से अधिक भी हो सकती है कि जहां आपने काम किया है उतनी सारी member id इसमें so करेगा सबसे नीचे वाली जो member id होगी वह आपकी current वाली होगी जिसमें आप present में काम कर रहे हैं यह अगर आपने छोड़ भी दिया है तो last time जब आपने छोड़ा है वह सबसे नीचे वाली member id इसमें दिखाई देगा उसको आपने select कर लेना है इसके बाद में आपने इसम इसमें तीन option दिखा रहे हैं तो इसमें सबसे last वाला option है view passbook इस पर आपने click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपकी passbook इस पर दिखा दी जाएगी जोस्तों कुछ इस प्रकार का interface आपकी passbook का यहां पर दिखाई देगा यहां से आप चेक कर सकते हैं कि जो आपका total amount है वो दिखाया जाएगा और सारी detail आप यहां से चेक कर सकते हैं कि कोन से महीने में कितना रुपए आपके pf account में जमा हुआ है और कितना percent आप यह आप इसका अंदाजा यहां से लगा सकते हैं सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं total EE balance जो दिखा रहा है हमारे यहां पर दिखा रहा है 1,83,003 रुपए तो जो यह total EE balance है यह आपका खुद का balance है यानि आपका खुद की salary से कट कर 12% यह जमा हुआ है इसके बाद में दूसरा है total ER balance जो होता है वो आपके employer के दवारा यहां पर जमा किया जाता है इसका जो percentage है 3.67% है वो आपकी basic salary plus DA को मिला कर उसमें से 3.67% यह जमा होता है इसके बाद में तीसरा जो contribution है वो pension contribution होता है यहां पर आप देख सकते हैं तीन deposit है और यह तीसरा है इसमें pension contribution तो जो pension contribution है वो 8.33% वो आपका employer या आपकी company इसमें जमा कराती है आपकी basic salary का तो आप इसकी गढ़ना कैसे करें और यह percentage आप कहां से लें तो दोस्तों मैं आपको contribution rate इसमें जो PF site पर डाले गए हैं उसका मैं आपको दिखा देता हूँ यह अभी नए है क्योंकि पहले इसमें EPF जो था employee provident fund होता है जिसका 10-12% अब यह कटता है 10% किन का कटेगा जिस company या factory में 20 employee से कम है वो 10% तक EPF काट सकता है और इससे अधिक है तो उसको 12% ही काटने होंगे इसके बाद में EPF है जो employer का है यह तो employee का हो गया 12% 10% 10-12% और दूसरा है employer का employer का जो contribution है वो 10% है अगर काट रहा है तो उसका कुछ और होगा अगर 12% काट रहा है तो इसका 3.6-7% ही होगा इसमें आप देख सकते हैं जो EPS है employee pension scheme employee pension scheme में आपका रुपया जाता है आपकी basic plus DA को मिलाकर salary का 8.3-3% तो यहां से आप चेक कर सकते हैं 12% तो आपका खुद का कट रहा है और 3.6-7% इसमें जोडेंगे तो यह भी 12% बन जाता है आप यहां से इसको चेक कर सकते हैं जो 12% है वो आपका कटा है तो आपकी salary में से अठारा सो रुपय यहां पर जमा हो गए अठारा सो रुपय दोस्तो मैंने जब आपको बताया था कि 12% करता है या अठारा सो रुपय तो maximum जो है contribution rate है वो अठारा सो रुपय है यानि आपकी 15,000 salary पर maximum इस पर कटेगा तो 15,000 salary को हम count करते हैं 12% से तो वो अठारा सो रुपय ही बनते हैं आपको calculator की माध्यम से मैं आपको समझा देता हूं आप भी अपना calculator निकाल सकते हैं इसके बाद में दोस्तों आपने क्या करना है आप यहां से jack कर सकते हैं हमारा यहां पर छटे महीने का कटा है अठारा सो रुपय है तो हमारा खुद का सेर कटा है और employee जो सेर ह वो है 550 रुपय है इसके बाद जो pension contribution है वो 1250 रुपय है आप यहां पर view passbook पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपकी जो wages है वो दिखा दी जाएंगी हर महीने की wages दिखाई जाएंगी यहां पर आप हमने जो बताया था छटे महीने का तो यहां पर जो हमारी EPF wages लगा रखी व अगर हम 15,000 पर 12% करेंगे तो वो कितना आता है मैं आपके सामने दिखा देता हूं 15,000 हम गुणा करेंगे 12% इसको भाग करेंगे 100 से तो हमारा 1800 रुपय यह बन रहा है तो इसका मतलब हमारा 12% कट रहा है दूसरा जो इसमें employee जो share है employee share आपका कटता है 3,6,7% इसको कैसे ग गुणा 3,6,7% भाग में इसको सोख से करेंगे तो इसका भी हमारा 550 रुपया बन रहा है 550,5% तो यानि 550 इसको मान लेते हैं यह 550 रुपय हमारा सही कट रहा है तीसरा है हमारा pension contribution, pension contribution कितना कटता है हमारा 8,33% तो इसको भी हम गणना करते हैं इसकी 15,000 गुणा 8,33% भाग में 100 तो यह हमारा बन रहा है 1249 रुपया 5 पैसे तो आप यहां 50 पैसे तो आप यहां से चेक कर सकते हैं तो यह भी हमारा 1250 रुपय ही बन रहा है तो कुछ इस प्रकार से हमारा pension का contribution होता है अब मैं आपको दिखा देता हूं जो contribution rate है वो कैसे कटते हैं आपने यहां पर देखा कि जो employer share है employee share है वो 12 परशेंट है और employee share है इसमें EPF में वो 3267 परतीशत है employee pension scheme में जो fund हमारा कटता है वो 333 परतीशत कटता है और जो EDLI है EDLI हमारा insurance scheme है जिसमें हम 7 लाग रुपय तक का cover ले सकते हैं अगर हमारे साथ कोई दुरगटना हो जाती है मिर्त्य हो जाती है उस समय परिवार को यह 7 लाग रुपय तक का cover मिलता है इसमें हमारा contribution हर महीने 0.5 परतीशत कटता है और जो इसमें administrative charge है वो 0.5 परतीशत ही कटते हैं इसके बाद में दोस्तों आप इसको wages को आप बढ़ा भी सकते हैं यहां पर note पर लिखा गया under EPF the contribution are payable on maximum wages ceiling of Rs 15,000 रुपय यानि maximum जो wages है वो 15,000 रुपय पर ही कटेंगे कि आप चाहे या अगर आपका employer चाहे तो इस rate को आप गटा बढ़ा भी सकते हैं इसको आप 20% भी कर सकते हैं और इससे अधिक भी कर सकते हैं इसके लिए पैरा नंबर दिया है 26 इसके अंसार आप 15,000 से उपर भी अपना इसमें wages कटा सकते हैं जिसमें आपका employer बाद दे नह होगा employer आपका 15,000 पर ही wages जमा कराएगा और आप इससे उपर भी कटा सकते हैं अपने PF में इसमें दोस्तों ध्यान करकने वाली बात यह है कि आपका धाई लाग से उपर एक साल में नहीं होना चाहिए डाई लाग से अगर आपका wages बढ़ जाता है तो आपको tax देना पड़ देख सकते हैं इस वीडियो को अगर आप YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल सुभम टेक्निकल को सब्सक्राइब करें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज सुभम टेक्निकल को लाइक करें अगर आप इसको Instagram पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल सुभम टेक्निकल क फो लो करेंगा